जय हिंद, जय शिक्षक साथियों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस समय हम विद्यालय में कक्षा शिक्षण, ई पाठशाला और अन्य काम में लगे हुए हैं और उसके साथ ही हमें अपने बच्चों का डेटा प्रेरणा पोर्टल पर वेरीफाई भी करना है और वो भी dbt के माध्यम से। तो उसको करने में कुछ समस्याएँ आ रही हैं। समस्याएँ आती हैं तो उनका समाधान भी आता है। कल मैं एक वीडियो लाई थी, उसमें कुछ समस्याएँ थीं और उनका समाधान था और तब मैंने कहा था कि और भी समस्याएँ आगे आ सकती हैं, उनका भी समाधान लाऊँगी मैं। तो आज उसी परिप्रेक्ष्य में आगे जो कुछ समस्याएँ आई हैं उनका समाधान मैं लेकर आपके सामने उपस्थित हूँ। कल एक कमेंट आया था कि क्या नेटवर्क के लिए स्कूल से भागें, तो ऐसा तो नहीं है। हम लोग आज तक सब कुछ मैनेज करते आ रहे हैं, एक शिक्षक होने के नाते अपना काम अच्छे से संचालित कर रहे हैं, तो ये भी हमें मैनेज ही करना है। हमारे बच्चों के भविष्य का सवाल है, हमें उनकी पढ़ाई का भी ध्यान रखना है और जो विद्यालय से उन्हें लाभ प्राप्त होने वाले हैं उनका भी ध्यान रखते हुए चलना है। तो हमें सब कुछ मैनेज करते हुए चलना है। चलिए देख लेते हैं पहली समस्या क्या है इसमें। सबसे पहली है कि login authentication failed, please try again का मैसेज प्रदर्शित हो रहा है। ये समस्या मेरे साथ आ रही है और मेरे विद्यालय में जितने भी टीचर्स हैं सभी के साथ ये समस्या आ रही है। और इसके लिए उन्होंने जो समाधान दिया है वो है यू डाइस पोर्टल पर स्कूल के नाम की स्पेलिंग तथा प्रेरणा पोर्टल पर स्कूल के नाम की स्पेलिंग एवं संबंधित विद्यालय का यू डाइस कोड प्रेषित करें। इसके लिए दूसरा है, ऐसे अध्यापक जिनके पास एक से अधिक विद्यालयों का चार्ज है वह कैसे लॉगिन करेंगे जबकि विद्यालय एकल भी है। तो U P M D M dot in के माध्यम से विकास खंड स्तरीय लॉगिन से एक ही कार्मिक को एक से अधिक विद्यालय का प्रभार सौंपे जाने का प्रावधान है। ये विकास खंड स्तर से कार्रवाई होगी इस पर। तीसरी समस्या है, ऐप ओपन करते ही वह बैक हो जा रहा है। तो इसमें ऐप पर दाहिनी ओर सबसे ऊपर बने तीन डॉट्स पर क्लिक करें, क्लियर प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा लॉगिन करें और नेटवर्क एरिया में जाकर। चौथी समस्या है, लॉगिन हो जाने पर विद्यालय का नाम, शिक्षक का नाम, मोबाइल नंबर आदि के विवरण में एन ए प्रदर्शित हो रहा है। तो इसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में जाकर आप ऐप मैनेजर में जाएं, वहाँ पर प्रेरणा dbt ऐप को सिलेक्ट करेंगे और उसमें क्लियर डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद पुनः लॉगिन करेंगे। इसके लिए आप ये भी कर सकते हैं कि प्रेरणा dbt ऐप को आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो उसमें एक ऑप्शन आएगा ऐप इन्फॉर्मेशन। ऐप इन्फॉर्मेशन में क्लिक करेंगे तो उसमें एक ऑप्शन आएगा स्टोरेज, और स्टोरेज को आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एक ऑप्शन आएगा क्लियर डाटा, आप उस पर जाकर उसे क्लिक करें और फिर दोबारा लॉगिन करें। नेक्स्ट समस्या है कि लॉगिन करने के पश्चात स्कूल डैशबोर्ड में कोई डाटा प्रदर्शित ही नहीं हो रहा है। तो इसके लिए ऐप पर दाहिनी ओर सबसे ऊपर बने थ्री डॉट्स पर क्लिक करें, क्लियर प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा लॉगिन करें और ये काम भी आपको नेटवर्क एरिया में जाकर करना है।
सिक्स्थ समस्या जो सामने आई है कि ऐप अपडेट करने के बाद छात्र संख्या डिफ़र हो जा रही है, तो इसके लिए भी ऐप पर दाहिनी ओर सबसे ऊपर जो तीन डॉट्स हैं उन पर क्लिक करें, क्लियर प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा लॉगिन करें और नेटवर्क एरिया में जाकर करें। कार्य करते रहें, सिंक होने पर डाटा प्रदर्शित होगा। प्रत्येक घंटे पर डाटा सिंक करते रहें। छात्र संख्या कम या अधिक प्रदर्शित होने की स्थिति में ऊपर दाहिनी ओर बने थ्री डॉट्स को क्लिक करेंगे, उसमें अपडेट स्टूडेंट पर क्लिक करें, सही छात्र संख्या प्रदर्शित होने लगेगी। नेक्स्ट समस्या है कि ऐप अपडेट करने के बाद शिक्षक संख्या डिफर हो जा रही है। ऊपर था कि स्टूडेंट संख्या डिफर हो रही है, यहाँ पर है कि शिक्षक संख्या डिफर हो जा रही है। तो इसके लिए ऐप पर दाहिनी ओर सबसे ऊपर बने थ्री डॉट्स पर क्लिक करें, क्लियर प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा लॉगिन करें नेटवर्क एरिया में जाकर। शिक्षकों का विवरण अपडेट करने के बाद यदि कक्षा आवंटन में कोई शिक्षक प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं अथवा अतिरिक्त प्रदर्शित हो रहे हैं तो दाहिनी ओर सबसे ऊपर बने थ्री डॉट्स पर क्लिक करें और अपडेट टीचर पर क्लिक करें, सही शिक्षकों का विवरण प्रदर्शित होने लगेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ऐड टीचर का विकल्प काम नहीं कर रहा है तो विद्यालय के प्रथम लॉगिन कर्ता शिक्षक के प्रथम लॉगिन पर ही शिक्षक ऐड अथवा रिमूव का ऑप्शन सक्रिय रहता है। पुनः लॉगिन करने पर अथवा किसी अन्य शिक्षक के लॉगिन करने पर ऐड टीचर संभव नहीं हो पाएगा। तो ये आपको पहली बार के लॉगिन में ही ये करना होगा। विकास खंड स्तरीय खंड शिक्षा अधिकारी लॉगिन से U P M D M dot in पर भी शिक्षकों के नाम जोड़े अथवा हटाए जा सकते हैं और इसके अतिरिक्त टोल फ्री नंबर अठारह सौ अठारह सौ छः सौ छियासठ पर कॉल करके भी शिक्षक जोड़े जा सकते हैं। जोड़े गए शिक्षक राज्य स्तर से वेरीफाई होने के उपरांत ही ऐप पर कार्य कर सकेंगे। वेरीफाई होने में 24 घंटे से अधिक का समय लग सकता है। नेक्स्ट प्रॉब्लम थी कि कुछ शिक्षकों ने E H R M S code में ज़ीरो अंकित है अथवा E H R M S code feed नहीं हो पा रहा है। तो यदि मानव संपदा कोड में ज़ीरो प्रदर्शित हो रहा है तो इसे इग्नोर करके आगे बढ़ सकते हैं। इसमें प्रक्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यदि अध्यापक का नाम तथा मोबाइल नंबर सही है तो आगे की प्रक्रिया कर ली जाए। शिक्षक के नाम तथा पद नाम में परिवर्तन U P M D M dot in से विकास खंड स्तर से किया जा सकेगा। दसवां है, अध्यापक शिक्षा मित्र का नाम त्रुटिपूर्ण प्रदर्शित हो रहा है तो इसमें भी खंड शिक्षा अधिकारी कार्यालय से संपर्क कर U P M D M dot in में संशोधित करा लें, तत्पश्चात वेरिफिकेशन की कार्रवाई करें। प्रेरणा पोर्टल पर सभी छात्रों का पंजीकरण हो गया है, लेकिन dbt पोर्टल पर शो नहीं कर रहा है। इसके लिए क्या समाधान है? तो इसके लिए दाहिनी ओर सबसे ऊपर दिए गए थ्री डॉट्स को क्लिक करें, वहाँ पर अपडेट स्टूडेंट्स का विकल्प मिलेगा, उस पर क्लिक करें, सही छात्र संख्या प्रदर्शित होने लगेगी।
विद्यालय में प्रेरणा पोर्टल पर प्रदर्शित कुल छात्रों की तुलना में dbt पोर्टल पर कम छात्र प्रदर्शित हो रहे हैं। यदि ऐसा है तो dbt ऐप में छात्रों की संख्या प्रदर्शित कम हो रही है तो ऐप में ऊपर दाहिनी ओर बने थ्री डॉट्स को क्लिक करें, उसमें अपडेट स्टूडेंट पर क्लिक करें, सही छात्र संख्या प्रदर्शित होने लगेगी। अब जितने छात्र प्रदर्शित हो रहे हैं उनके शिक्षण को वेरीफाई करने की कार्रवाई पूर्ण करें। शेष बच्चों के संबंध में वेरिफिकेशन की कार्रवाई बाद में की जा सकती है। इसके बाद नेक्स्ट समस्या है कि विद्यालय में प्रेरणा पोर्टल पर प्रदर्शित कुल छात्रों की तुलना में dbt पोर्टल पर अधिक छात्र प्रदर्शित हो रहे हैं, तो अतिरिक्त प्रदर्शित होने पर छात्रों को ड्रॉप आउट कर दीजिए अथवा ऐसे छात्रों को खंड शिक्षा अधिकारी की प्रेरणा पोर्टल लॉगिन से डिलीट कराने की कार्रवाई सुनिश्चित कर लें। नेक्स्ट समस्या है, छात्र के माता पिता का नाम के स्थान पर एन ए लिख कर आ रहा है, तो इसको इग्नोर करते हुए आगे की कार्रवाई करें। ऐप में आगे विकल्प मिलेगा जहां आप इस विवरण को सही अंकित कर सकेंगे। फिर है प्रेरणा पोर्टल पर नए नामांकन दर्ज करने पर छात्र की संख्या में प्रवेश तिथि में 2016 के बाद के वर्ष प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं, तो इसके लिए प्रेरणा यूपी डॉट इन के पोर्टल पर हिस्ट्री क्लियर करके दोबारा लॉगिन करें। क्लियर हिस्ट्री के लिए कंट्रोल एच दबाएं, क्लियर हिस्ट्री का पेज ओपन हो जाएगा। तो ये तो लैपटॉप में करना होगा या पीसी में, तभी कंट्रोल एच प्रेस हो पाएगा। नेक्स्ट है वेरीफाई एवं ड्रॉप आउट रिकॉर्ड ऑप्शन पर क्लिक करने पर डेटा नॉट फाउंड आ रहा है, तो ऐप ओपनिंग के बाद जब तक प्लीज़ वेट का मैसेज ना हटे तब तक ऐप में कुछ ना करें, क्योंकि डाटा सर्वर से ट्रांसफ़र होने में थोड़ा सा समय लग जाता है। नेक्स्ट है मोबाइल पर वेरीफाई या ड्रॉप आउट का पेज नहीं खुलता है, सीधे क्लास सिलेक्ट का ऑप्शन आता है। मैंने क्लास सिलेक्ट कर ली है, छात्रों की लिस्ट भी आ रही है और मुझे दो छात्र हटाने हैं, तो क्या बाद में हटाने का कोई ऑप्शन आएगा? सीधे क्लास सिलेक्ट का ऑप्शन आने का तात्पर्य है कि आपके विद्यालय के किसी अन्य शिक्षक के द्वारा पूर्व की कार्यवाही पूर्ण की जा चुकी है। यदि किन्हीं छात्रों को हटाया जाना है तो आधार तथा बैंक का विवरण केवल सही छात्रों के संबंध में ही अंकित करें। प्रेरणा पोर्टल में जहाँ से छात्रों के संबंध में रजिस्ट्रेशन करते हैं वहीं डिलीट का ऑप्शन है। अतिरिक्त छात्रों जिनके हटाए जाने की आवश्यकता है उनको डिलीट कर सकते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी की प्रेरणा पोर्टल लॉगिन से उन छात्रों को डिलीट करवा सकते हैं। इसके बाद जो समस्या है उसमें है ऐप में छात्रों का पता दूसरे ज़िले का होने पर उसके ज़िले को सिलेक्ट करने पर उस ज़िले के ब्लॉक के स्थान पर आपके ज़िले के ही ब्लॉक प्रदर्शित हो रहे हैं। ऐसी स्थिति में सबसे पहले रूरल या अर्बन को सिलेक्ट करें, तत्पश्चात जनपद को सिलेक्ट करें और उसके बाद संबंधित जनपद के ब्लॉक प्रदर्शित होने लगेंगे, उनमें से उन्हें सिलेक्ट किया जा सकेगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट है, इसमें है जिन छात्रों का पिछले सत्र में पंजीकरण कराया गया था उनमें स्वतः जन्मतिथि तथा सरनेम गलत आ रहा है, जबकि पिछले सत्र में फीडिंग बिल्कुल सही की गई थी। तो इसके लिए dbt ऐप में अभिभावक के आधार संबंधी फीडिंग करते समय छात्र के विवरण में परिवर्तन संबंधित विकल्प उपलब्ध है और इस विकल्प का प्रयोग करते हुए उसका विवरण सही भर दें। इसके आगे सही आधार संख्या भरने के बाद भी यदि बार-बार गलत बता रहा है तब क्या करना है, तो इसका जो समाधान है, आधार विवरण भरने हेतु आपको छह प्रयास दिए गए हैं। सावधानी से अक्षरशः स्पेलिंग तथा स्पेस को ध्यान रखते हुए विवरण अंकित करें। यदि फिर भी नहीं हो रहा है तो अभिभावक को आधार कार्ड अपडेट कराने हेतु सूचित करें व तत्पश्चात प्राप्त छायाप्रति के अनुसार विवरण अंकित करें। एक और समस्या है सामने कि वेरिफिकेशन से पहले छात्र के संबंध में मेल फीमेल सही प्रदर्शित हो रहा था, परंतु वेरिफिकेशन के पश्चात मेल का फीमेल और फीमेल का मेल हो जाता है। तो ये समस्या संज्ञान में है। डाटा स्टोरेज में यहाँ पर कोई समस्या नहीं है, केवल डिस्प्ले में ही ऐसा हो रहा है कि मेल का फीमेल और फीमेल का मेल दिख रहा है। विकासखंड स्तरीय लॉगिन में ही सही डाटा प्रदर्शित हो जाएगा। तो ये कुछ समस्याएँ थी और उनका समाधान। आज मैं फिर वही बात कहूँगी कि यदि और भी कोई समस्या आती है और उसके समाधान आते हैं तो वो भी मैं आपके लिए लाऊंगी। हम शिक्षक हैं, वो भी प्राइमरी के शिक्षक, हम मल्टीपर्पज़ हैं, हमें कोई भी काम सौंप दिया जाता है और हम उसे मैनेज करके कर लेते हैं। तो आगे भी ऐसे ही लगता है हमें करते जाना है, कारवां है, बढ़ते जाना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.